हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का yaduvanshi vlog zero three zero four channel पर। तो एक बहुत बहुत बढ़िया सी हेल्दी सी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर रहे हैं। आई होप ये वाली रेसिपी भी आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी, क्योंकि बहुत कम तेल मसालों में बनी है। सिर्फ एक से दो चम्मच तेल और आधा चम्मच टोटल मसाले पड़े होंगे इसमें। तो बहुत बहुत हेल्दी रेसिपी है और चटपटी भी बहुत है। रोज़ रोज़ का दाल चावल रोटी सब्ज़ी बना के अगर ऊब गए हैं तो झटपट से ये वाली रेसिपी आप बना लीजिए, आपके घर में सभी को पसंद आएगी और सभी उम्र के लोगों को ये टेस्टी लगती है। तो आ जाइए मेरी किचन में, आपको इसकी रेसिपी शेयर कर देते हैं। उसके पहले अगर आप नए आए हैं मेरे चैनल पर और रेसिपी आपको पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और आप उस वीडियो को देखें और एंजॉय करें। तो ये रेसिपी बहुत आसान है, बहुत सिंपल तरीके से बनी, सिर्फ दो चीज़ों से बनी है। तो ये रेसिपी है दाल ढोकली की। तो बहुत से लोग इसको दाल का दुल्हा भी बोलते हैं, दाल ढोकली भी बोलते हैं, दाल वाले चौवा भी बोलते हैं। तो आप लोग भी बताइएगा आपके यहाँ क्या-क्या इसको बोला जाता है। तो ये सिंपल सी दाल ढोकली की रेसिपी है। तो ये मेरे पास आधी कटोरी तुअर दाल, जिसको अरहर की दाल भी बोलते हैं, तो वही वाली दाल है। तो देखिए आधी कटोरी ले रखी है तुअर दाल और इसी से ही बनाएंगे। और अब मेरे पास है तीन हरी मिर्च और तीन चार लहसुन की कलियाँ। तो हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, आपको जितना तीखा पसंद है उस हिसाब से। आप चाहें तो लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। और अभी लहसुन को भी बारीक बारीक कट कर लेंगे और मेरा कट करने का तरीका वही है, पहले इस तरीके से लहसुन को कर देंगे, उसके बाद जब कट करेंगे तो इसके छोटे छोटे से टुकड़े अपने आप से हो जाएंगे। चॉप करने में बड़े बड़े पीस नहीं होते हैं। इस तरीके से जब तोड़ के लहसुन को कट करेंगे तो लहसुन भी चॉप हो ही गए हैं। और आगे की रेसिपी आपको दिखाते हैं कैसे कैसे इसको बनाना है, कैसे कैसे इसको तैयार करना है, एक चटपटी सी यम्मी सी रेसिपी। तो दाल को धो करके साफ़ कर लिया है, अब इसको डालेंगे कुकर में। और आधी कटोरी दाल में पानी का मेजरमेंट आप देखिए कितना पानी पड़ेगा। तो अगर आप चाहें मेजरमेंट बढ़ा सकते हैं। तो आधी कटोरी दाल में दो कटोरी भर के पानी डाला है। और आप चाहें तो दाल बढ़ाएंगे तो उस हिसाब से पानी भी आपको बढ़ाना रहेगा। और अब इसमें डाल देंगे जो कट करके लहसुन और मिर्ची रखी थी वो अब इसमें दाल में डाल देंगे। और ज़्यादा कुछ दाल में नहीं जाएगा, बिल्कुल सिंपल सी दाल बनेगी, तो बहुत आसान है। और अब इसमें जाएगा एक छोटा सा चम्मच आइसक्रीम खाने वाला जो होता है उस चम्मच से एक चम्मच हल्दी और वो सॉरी हींग और हल्दी, दो चीज़ जाएगा इसमें, हल्दी और हींग और नमक।
तो ज़्यादा कुछ भी नहीं, अब ढक्कन लगा के इसको गैस की फ्लेम पे रख देंगे दो सीटी आने तक। तो दो सीटी अब इसमें लगेगी, तब तक आगे की तैयारी करेंगे। तो आगे की तैयारी तैयारी में लिया है एक बर्तन, उसमें अब आटा डालेंगे। तो आटा डालने का मेरा एक छोटा सा कप जो चाय का आता है स्टील का, वो वाला दो कप भर कर थोड़ा सा और। तो अब आटे में डाल देंगे नमक और अभी इसमें जाएँगे कुछ ड्राई मसाले। तो उसमें जाएगा सब आधा आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच जीरा पाउडर और धनिया पाउडर, सॉरी धनिया और जीरा पाउडर, गरम मसाला, हल्दी, इतना जाएगा। और अब जाएगा एक स्पून ऑयल। ऑयल आप रिफाइंड और सरसों का कोई भी तेल यूज कर सकते हैं, जो भी आप खाते हो, यूज़ करते हो जो सा तेल वो वाला। और आप इसको मिक्स कर देंगे सब आटे में। और अब इसको नॉर्मल पानी से, हल्दी थोड़ा कम लग रहा था तो हल्दी ऊपर से और डाला है। और अब नॉर्मल रूम टेम्परेचर का जो पानी है उसी पानी से नॉर्मल डो लगाएँगे। और आटे का डो सॉफ्ट लगेगा, बिल्कुल डो लगा लेंगे। तो देखिए आटे का डो लगाना तो सभी को आता है किस तरीके से लगाना है डो, बस वैसे ही बस हार्ड और सॉफ्ट डो होता है, तो इसमें सॉफ्ट डो जाएगा, हार्ड डो नहीं जाएगा। तो इस तरीके से देखिए आटे को थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इस तरीके से बढ़िया सा डो तैयार कर लेंगे। और ये हमारा आटे का डो तैयार हो गया, नॉर्मल सा सॉफ्ट। तो इस तरीके से हमारा डो बिल्कुल तैयार है। और अब डो लगा कर रख देंगे। आटा बिल्कुल चिकना हो गया है। और इधर दाल में भी दो सीटियाँ हो गई हैं, तो दाल की भी गैस बंद कर दी है फ्लेम। और अब करेंगे आगे की तैयारी। तो देखिए इस ये आटा लिया है और इसके करेंगे दो पार्ट पहले आटे के, और थोड़ा सा पहले और सॉफ्ट करके, और अब इसके दो पार्ट देखिए कर लेंगे। और दो भाग बराबर बराबर होने के बाद एक भाग लेंगे और इसका बनाएँगे दाल ढोकली का आगे का प्रोसेस। तो इस तरीके से चकला बनाना और लोई बनाना तो सभी को आता है। तो जिस तरीके से हम लोग रोटी या पराठे या पूड़ियाँ बेलते हैं, उसी तरीके से सूखा आटा लगाकर इसको बेलेंगे। और बड़ा सा, जितना बड़ा हमारा चकला है उतना बड़ा ये बन के तैयार होगा, क्योंकि बड़ी सी लोई ली हुई है। और इस तरीके से देखिए बेलेंगे। और अभी आपको इसकी थिकनेस भी दिखाएँगे कि हमको कितना मोटा चाहिए। बहुत बारीक जैसे रोटियाँ बनती बहुत पतली, तो उतना पतला हमको नहीं बनाना है इसको, रोटियों से थोड़ा मोटा रखना है। तो इस तरीके से इसको हर तरफ से घुमा घुमा के बेलेंगे। और अभी आपको इसकी थिकनेस भी दिखाएँगे, इससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कितना चाहिए। तो ये देखिए इतना मोटा चाहिए हमको। और अभी थोड़ा पास से दिखा देते हैं, दूर से समझ में नहीं आ रहा है, तो अभी पास से कैमरा करके आपको दिखाते हैं कि कितना मोटा हमको चाहिए ये। तो ये देखिए अभी देखिए, इतना इतना चाहिए हमको, इतना थिक, इतना मोटा होगा तो अच्छे से बनेगी, पतला रहेगा तो उसमें बिल्कुल बहुत पतला बारीक हो जाएगा। और ये मेरे पास कटर है, आप कटर भी यूज़ कर सकते हैं, अगर कटर नहीं है आपके पास तो आप चाकू से भी कट कर सकते हैं। चाकू से भी अच्छे से कट जाता है, लेकिन अभी कटर है तो कटर से थोड़ी सुविधा होती है अच्छा बढ़िया से कट जाता है। तो इस तरीके से पतले पतले से सेप कट किए हैं और दूसरे साइड से भी इस तरीके से डायमंड शेप में कट करेंगे, जैसे नमक पारे बनते हैं उसी शेप में कट करेंगे तो थोड़ा अच्छा लगता है। इसकी कई डिज़ाइनें बनती हैं दाल ढोकली की, ये बहुत सिंपल डिज़ाइन है। तो बहुत सुंदर सुंदर सी डिज़ाइनें बनती हैं, लेकिन उसमें बहुत टाइम भी लग जाता है और ये थोड़ी आसान भी पड़ती है, टेस्ट वही आना है तो इसलिए वाली डिज़ाइनें नहीं बनाई, ये सिंपल वाली डिज़ाइन बनाई है। डायमंड शेप जो काजू कतली का शेप आता है वो वाला। तो इस तरीके से एक तो हो गया हमारा और इसको निकाल के एक प्लेट में रख देंगे। जब तक सीटी हमारी निकली नहीं है तब तक इस तरीके से एक तैयार हो जाएगा। और ये चिपकता नहीं है कि हाँ एक दूसरे में रख देंगे तो चिपक जाएगा, चपकेगा नहीं। जब इसको दाल में डालेंगे ना तो सब अलग-अलग हो जाएगा, तो वो टेंशन मत लीजिए कि चपक जाएगा। और अगर आपको ज़्यादा चपकने का है तो थोड़ा सा तेल लगा के फिर कट करें तो बिल्कुल नहीं चपकेगा। तो इस तरीके से देखिए अभी दूसरी वाला जो लोई रखी थी उसका भी इस तरीके से बेल के उसके भी शेप ऐसे ही नमक पारे शेप में, काजू कतली के शेप में उसके भी कट कर लेंगे। आप चाहें तो चौकोर भी कट कर सकते हैं। तो ये देखिए इसके भी छोटे-छोटे से, और जब छोटे-छोटे रहते हैं ना तो चम्मच से खाने में आसानी रहती है, और बड़े-बड़े शेप रहते तो उसको कट करके तब आप खा सकते हैं। ऐसे छोटे-छोटे चम्मच में आराम से आ जाते हैं। तो देखिए हमारी दाल की सीटी निकल गई है और दाल देखिए इतनी पतली चाहिए। ये देखिए दाल भी हमारी गल गई है। तो अभी दाल में थोड़ा सा और पानी डालेंगे, क्योंकि अभी ये आटा भी डालेंगे तो ये भी पानी को सोख करेगा तो दाल बिल्कुल सूख जाएगी। तो इसलिए थोड़ा और पानी डालेंगे। तो देखिए इतना पानी परफेक्ट है। और अब इसमें देखिए थोड़ी थोड़ी करके डालते जाएंगे, जब खौलने लगेगा उसी टाइम पर डालेंगे, ताकि ये ताकि सब अलग हो जाए अच्छे से। जो चपक जाएंगे तो वो पानी जब खौलते पानी में डालेंगे दाल में तो सब आराम से अलग हो जाएंगे। तो देखिए डाल के अब अच्छे से इसको चलाते रहेंगे ताकि सारे पार्ट अलग हो जाएं जो आटे के हमने बना के डाले। और अब जो दूसरा वाला था वो भी इस तरीके से देखिए डाल देंगे, वो भी उसको नहीं निकाला था, वही चौके पे ही छोड़ दिया था। तो इस तरीके से चाकू से देखिए छुड़ा छुड़ा के वो भी डाल दिया। तो दोनों जो आटे के जो बनाए थे, दोनों लोई के सारी दाल ढोकली देखिए इसमें पड़ गई है। और अब देखिए दाल कितनी गाढ़ी लगने लगी है, अभी और गाढ़ी होगी। तो ये दाल ढोकली की दाल थिक ही अच्छी लगती है। तो अब हमें इसमें सिर्फ़ एक सीटी करानी है, अब कुछ भी नहीं डालना है। एक सीटी कराएँगे तो जब तक हमारी एक सीटी हो रही है तब तक कर लेते हैं आगे की तैयारी। तो आगे की तैयारी में दो प्याज ली है मीडियम साइज़ की और एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है। तो इस तरीके से देखिए तड़का भी कट के तैयार हो गया है और तड़का बहुत अच्छे से ध्यान रखिए। और ये दो पार्ट में कर लिया, आधा डालेंगे तड़के में और आधा डालेंगे ऊपर से। तो इसलिए दो भाग में दो टब प्याज काटी थी तो दो भाग में कर लिया है। और अब और अब टमाटर भी बारीक बारीक कट कर लेंगे। इधर एक सीटी हो गई हमारी दाल ढोकली में। तो दाल को उठा के कुकर नीचे रख देंगे दाल का और इधर रख देंगे कढ़ाई। तो अब तड़के की तैयारी करेंगे और तड़का ज़बरदस्त अगर होगा तो ही दाल ढोकली में आपको मज़ा आएगा खाने में, वरना दाल में तो सिंपल है, कुछ नहीं पड़ा है तो तड़के का ही स्वाद आएगा दाल ढोकली में। तो अब इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल, सरसों का तेल। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल डाल सकते हैं, आप चाहें तो तेल की क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हैं। और अब इसमें डाल देंगे, तेल गर्म हो गया है तो आधा चम्मच राई, और राई चटकने देंगे। जब राई अच्छे से चटक जाएगी, फिर इसमें डालेंगे पूरी एक डंडी करी पत्ते की। और करी पत्ता आप चाहें तो चॉप करके भी डाल सकते हैं छोटा छोटा सा, नहीं तो इसे साबुत भी डाल सकते हैं अगर पसंद है खाना। और जब करी पत्ता भी अच्छे से चटक जाएगा तब इसमें डालेंगे प्याज। और प्याज को तो सभी को आता है कितना गोल्डन करना है तो बस उसी हिसाब से जैसे हम लोग तड़का तैयार करते हैं उसी हिसाब से प्याज को गोल्डन करना है। और प्याज भी देखिए गोल्डन हो गई है। अब इसमें डाल देंगे जो टमाटर कट करके रखा था, टमाटर को गोल्डन करेंगे, गोल्डन सॉरी टमाटर को पकाएँगे अच्छे से। और जब टमाटर भी अच्छे से गल जाएगा, पक जाएगा इसमें बढ़िया से, फिर इसमें डालेंगे थोड़ा सा कलर के लिए हल्दी और काश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच भर के। तो जिससे जब ये तड़का डालेंगे ना तो बहुत अच्छा कलर आएगा। तो देखिए तेल कितना कम यूज़ किया है, आप चाहें अगर। और अब ऊपर से जाएगा गरम मसाला आधा चम्मच और थोड़ी सी धनिया पाउडर आधा चम्मच, और इसको भी अच्छे से भून लेंगे मसाले में। तो देखिए हमारा मसाला अच्छे से कितना अच्छे से भून गया है। तो बस अब तड़का हमारा बिल्कुल तैयार है और इसमें अब डाल देंगे दाल ढोकली। तो दाल ढोकली देखिए किस तरीके से कितनी थिक बनी, इतनी थिक अच्छी लगती है, बहुत अच्छी लगती है इतनी गाढ़ी। तो दाल भी डाल देंगे उसी तड़के में। अब अच्छे से दाल ढोकली तड़के में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। दाल ढोकली और तड़का अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। तो देखिए अब अच्छे से मिक्स कर दिया। देख के कितनी अच्छी लग रही है ना, देख के ही बहुत यम्मी लगती है। अगर आपका सब्ज़ी बनाने का मन नहीं है तो इस तरीके से तड़के वाली दाल ढोकली बना लेंगे तो सब्ज़ी नहीं बनानी पड़ेगी आपको। तो इस तरीके से देखिए बन के तैयार है, लेकिन अभी पूरी तरीके से तैयार नहीं है। अभी ऊपर से जाएगा एक और तड़का जो इसका टेस्ट और डबल कर देगा। तो फिर लेंगे एक चम्मच तेल राई का और छोटे से फ्राई पैन में जो आपके पास हो वो ले लीजिए। तो उसको गरम करेंगे, उसमें फिर से ऊपर से डालेंगे करी पत्ता और सूखी जो लाल मिर्च होती है उसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। और एक छोटा सा चम्मच हींग का, तो हींग का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है और डाइजेस्ट बहुत अच्छे से होती है हींग। ज़रूर हींग डालें दाल ढोकली में। और ये थोड़ा सा तड़के वाली दाल ढोकली है, कभी आपको सिंपल वाली भी दाल ढोकली बताएँगे बनाना। और एक चम्मच भर के काश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा जो ऊपर तड़के में डालेंगे। तो एक प्लेट में निकाल लेंगे दाल ढोकली और जो प्याज थोड़ी सी बचा रखी थी उसको ऊपर से इसमें डालेंगे। और दाल ढोकली में ऊपर से कच्ची प्याज बहुत टेस्टी लगती है। तो जो प्याज कट करके रखी थी उसको ऊपर से डाल देंगे। और कैमरा थोड़ा हिल गया था उसके लिए सॉरी। और एक टमाटर कट करके रखा था वो भी ऊपर से डालेंगे। तो टमाटर का भी टेस्ट इसमें बहुत अच्छा जाता है। और जो तड़का बनाया था हमने वो ऊपर से डाल देंगे, तो जिससे बहुत बहुत टेस्टी लगता है। तो आप चाहे तो सर्व करते समय ऊपर से डालें, चाहे डाल के पूरा मिक्स कर दें खाने से पहले सारी दाल ढोकली में। और बस टेस्ट के लिए थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे। और इसमें नींबू डालना थोड़ा मिस हो गया था तो नींबू ज़रूर डालें। और जो आपके पास आलू भुजिया सेव होती है तो वो भी ऊपर से डालें, उससे बहुत बहुत अच्छा क्रंची सा स्वाद आता है और बहुत टेस्टी टेस्ट तो इसका ज़बरदस्त हो जाता है अगर आलू भुजिया आप सेव ऊपर से डाल देंगे। और ये देखिए अभी कितनी कितनी सुंदर लग रही है कि आप खुद को रोक नहीं पाएँगे इसको खाने से। और सिंपल आटा और दाल से बनाई दाल ढोकली बहुत ज़बरदस्त बनती है। इसके आगे तो कोई भी सब्ज़ी आपको पसंद नहीं आने वाली, इतनी चटपटी बनती है, इतनी चटपटी बनती है। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएँ और फिर बताएँ। Thank you for watching.